Good afternoon students, myself Dr Sunil Anand, I am your chemistry teacher. बेटा आप सबको पता होगा कि आज पूरा जो वर्ल्ड है वो कोरोना पैंडेमिक से गुजर रहा है। इस सारे सिनेरियो को जो आज चल रहा है उसको माइंड में रखते हुए मैंने डिसाइड किया as a doctor in chemistry क्यों ना मैं केमिस्ट्री की जो नॉलेज है वो फ्री में इस टाइम पे अपने देश को सर्व करूं। तो अभी मैं 12th क्लास का कुछ मैं लेक्चर आपके सामने स्टार्ट करने जा रहा हूं। 12th क्लास में 16 चैप्टर हैं। उस 16 चैप्टर में से आज जो हम चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं उस चैप्टर का नाम है solution. Solution, solution. आपको पता होगा कि solution चैप्टर की जो मैक्सिमम वेटेज है बेटा, ये 5 नंबर का चैप्टर है, 5 मार्क्स। 5 मार्क्स का मतलब ये हुआ कि इसको आप, इसमें जो क्वेश्चन आपको लॉन्ग आंसर भी आ सकता है, लॉन्ग आंसर क्वेश्चन भी आपको आ सकता है, आपको शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन भी आपको आ सकता है, आपको very short answer type question भी आ सकता है और आपको very very short answer question भी आपको आ सकता है। ठीक है, कोई भी चैप्टर बच्चों स्टार्ट करने से पहले, जब भी हमने लाइफ में कोई भी चैप्टर स्टार्ट करना है तो अच्छा बच्चा वो होता है कि सबसे पहले जो चैप्टर आप स्टार्ट करने जा रहे हो उसका टाइटल नेम का मीनिंग क्या है, उसका मीनिंग हमें पता होना चाहिए। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, डिस्कस करते हैं कि व्हाट इज solution, ये solution क्या बला है, solution क्या चीज है। तो solution को अंडरस्टैंड करने के लिए हम क्या करेंगे बेटा, मैं एक कंटेनर ले लेता हूं। मैंने एक कंटेनर ले लिया, ये मैंने कंटेनर ले लिया and this container contain, let कर लिया आपने, this container contain 1 litre of water. बच्चे क्या ले लिया मैंने इसमें, इसमें मैंने 1 लीटर क्या ले लिया, वाटर ले लिया। 1 लीटर ऑफ क्या आ गया, वाटर। अगर मैं आपसे पूछूं कि 1 लीटर में कितने मिलीलीटर होते हैं तो हर बच्चे को पता होगा कि 1 लीटर इज इक्वल टू 1000 मिलीलीटर। तो चाहे आप 1 लीटर बोलो, चाहे आप क्या बोलो 1000 मिलीलीटर, मीनिंग क्या है, सेम। मैंने 1 लीटर पानी ले लिया।
अब मैं क्या करता हूं, मैं फाइव ग्राम ले लेता हूं, शुगर ले लेता हूं। फाइव ग्राम मैंने क्या ले लिया, सारे बताओ क्या ले लिया बच्चों, सारे बोलो। फाइव ग्राम मैंने शुगर ले लिया। अब जरूरी नहीं कि फाइव ग्राम लेना, आप टेन ग्राम ले सकते हो, फिफ्टीन ग्राम ले सकते हो। मैंने ले लिया। पहले तो मुझे आप ये बताओ कि क्या आप लोगों ने शुगर देखी हुई है, है ना? देखी है, सबने देखी है, स्वीट इन टेस्ट होती है, देखी है आप लोगों ने। जो शुगर है वाइट कलर का सॉलिड है, और जो वाटर है ये कलरलेस लिक्विड है। जब तक मैंने शुगर को वाटर में नहीं डिसॉल्व किया है तो आप बता सकते हो, you can differentiate which one is your sugar and which one is your water, आप बता सकते हो। अब मैं क्या करता हूं, इस पांच ग्राम शुगर को मैं इस एक लीटर पानी में क्या करता हूं, डिसॉल्व में डाल देता हूं। उसमें मैंने पांच ग्राम शुगर ले लिया, उसे मैंने वन लीटर वाटर में क्या कर दिया, डिसॉल्व कर दिया। ठीक है जी। आप बताओ क्या होगा, जैसे ही मैं शुगर लूंगा, शुगर को पानी में डालूंगा, शुगर वाटर में क्या हो जाएगी, डिसॉल्व हो जाएगी। क्या हो जाएगी, डिसॉल्व हो जाएगी। जब शुगर वाटर में डिसॉल्व हो जाएगी, you can never differentiate which one is your sugar and which one is your water. आप ये नहीं बता सकते अब कि आप शुगर कौन सा और वाटर कौन सा है। और ऐसे मिक्सचर को बेटा हम क्या बोलते हैं, होमोजेनियस मिक्सचर। तो क्या बोलते हैं हम उसे, उसे हम बोलते हैं होमो, शाबाश सारे बोलो, होमोजीनियस, क्या बोलते हैं, होमोजीनियस मिक्सचर। तो solution की सबसे बड़ी प्रॉपर्टी क्या होती है, solution is a homogeneous mixture. Mixture क्या होता है, जो एक से ज्यादा कंपोनेंट का बना होता है, दो का, तीन का, चार का। तो होमोजेनियस का मतलब होता है यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म मीन एक जैसा, जिसे आप डिफरेंशिएट नहीं कर सकते हो। तो पहला हमें हिंट मिला, ये solution है, solution is a homogeneous mixture. अगर मैं आपसे पूछूं कि आपने शुगर को पानी में डिसॉल्व कर दिया, अगर आप इस पानी को टेस्ट करते हो, तो अगर मैं आपसे पूछूं कि बताओ इसका जो टेस्ट है वो खट्टा होगा या नमकीन होगा, तो आपका आंसर क्या होगा? भाई ध्यान से बोला, मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूं, क्वेश्चन जो पूछ रहा हूं उसी हिसाब से आंसर करना बच्चा आप लोगों ने। हाँ, जब आप शुगर को पानी में डिसॉल्व करोगे ना जे खट्टा होगा, है ना, और ना जे नमकीन होगा। इसका टेस्ट कैसा होगा? इसका टेस्ट होगा स्वीट इन टेस्ट। कई बार क्या होता है, हम बच्चों से पूछते हैं कि बताओ भाई शुगर को आपने पानी में डिसॉल्व कर दिया, बताओ ये खट्टा होगा या मीठा, खट्टा होगा या नमकीन होगा। बच्चे बोलते हैं सर मीठा होगा। भाई मैंने क्वेश्चन पूछा ही नहीं, मैंने पूछा बताओ भाई शुगर को आपने वाटर में डिसॉल्व किया तो ये बताओ ये खट्टा होगा या नमकीन होगा, तो आपका आंसर होना चाहिए कि सर ना ये खट्टा होगा ना ये नमकीन होगा। तो जब मैं आपसे पूछता हूं कि बताओ कैसा टेस्ट होगा, तो आप बोलोगे सर ये तो स्वीट इन टेस्ट होगा, तो ये स्वीट इन टेस्ट होगा, ठीक है ना। तो अगर ये स्वीट इन टेस्ट है, इसका मीनिंग क्या हुआ कि शुगर और वाटर में कोई भी रिएक्शन नहीं हुई है, नो रिएक्शन।
तो दूसरी प्रॉपर्टी क्या हो रही है, हमें हिंट मिल रहा है कि एक तो solution होमोजीनियस होता है और दूसरा इसके जो कंपोनेंट्स है वो क्या होते हैं, जो किसका बना होता है, जो बना होता है नॉन रिएक्टिंग सबस्टांसेस का, नॉन रिएक्टिंग सबस्टांसेस का, या नॉन रिएक्टिंग बेटा क्या आ गया, कंपोनेंट्स का। Am I right? तो इसे बोलते हैं solution. तो अगर आप ध्यान से देखें what is solution, तो मैं इसी से अब डेफिनेशन बनाऊंगा, मैंने सारा आपके लिए बना दिया, मटेरियल बना दिया। तो what is solution? Solution is a homogeneous mixture of two or more than two non reacting substances. अगर आपने solution बनाना है तो solution को बनाने के लिए कम से कम आपको दो सबस्टेंस चाहिए, कम से कम दो। ऐसे अगर आप प्योर शुगर लोगे या प्योर वाटर लोगे वो भी तो होमोजीनियस होता है, लेकिन वो solution नहीं होगा, वो सिंगल कंपोनेंट का बना हुआ है। तो solution को बनाने के लिए कम से कम हमें कितने कंपोनेंट चाहिए, दो, दो या दो से ज्यादा। तो what is solution, हम इसकी डेफिनेशन करने जा रहे हैं। What is solution? A homogeneous mixture of two or more than two non reacting substances is called as solution. इसे बेटा हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं solution बोलते हैं। अब देखो मैंने बता दिया कि solution होमोजीनियस है, इसके जो कंपोनेंट्स है वो नॉन रिएक्टिंग है। अब जो solution है, solution चाहे जितने मर्जी कंपोनेंट्स क्यों हो, जितने मर्जी सबस्टेंस का क्यों ना बना हो, उन सारे कंपोनेंट्स को हम दो हिस्सों में डिवाइड करते हैं कि solution जो होता है वो दो पार्ट्स का बना होता है। नंबर वन, मैं जहां पर लिखता हूं जहां मेरे पास स्पेस है, number one is called as solute and number second is called as your solvent. आपका जो solution है, solution दो पार्ट्स का बना हुआ है, दो कंपोनेंट्स का बना हुआ है। One is called as, one component is called as solute and second component is called as your solvent. अब सॉल्यूट क्या होता है, सॉल्वेंट क्या होता है, क्वेश्चन राइज हो गया हमारे लिए। मैं आपसे पूछता हूं, आप मुझे बताओ कि मैंने जहां पे 5 ग्राम शुगर लिया हुआ है और 1 लीटर वाटर लिया हुआ है, दोनों में लार्जर क्वांटिटी में कौन सा और स्मॉलर क्वांटिटी में कौन सा है? जो 5 ग्राम शुगर है बेटा आपके सामने, जो 5 ग्राम मैंने शुगर लिया हुआ है, ये स्मॉलर अमाउंट में है, ये स्मॉलर अमाउंट में है, ये स्मॉलर अमाउंट में बेटा। और जो मैंने 1 लीटर ऑफ वाटर लिया हुआ है एज कंपैरिजन टू शुगर, ये लार्जर अमाउंट में है, ये लार्जर अमाउंट में है, लार्जर अमाउंट में।
तो याद रखना, जो solution का कंपोनेंट स्मॉलर अमाउंट में होगा उसे बेटा हम बोलते हैं solute. What is solute? The component of solution और the substance और the component of solution which is present in smaller amount. बेटा जो स्मॉलर अमाउंट में होगा उसे बेटा हम क्या बोलते हैं? सल्यूट बोलते हैं। और solution का वो कंपोनेंट, solution का वो कंपोनेंट जो लार्जर अमाउंट में होगा बेटा उसे बेटा हम बोलते हैं सॉल्वेंट। उसे बेटा हम क्या बोलते हैं? उसे हम बोलते हैं सॉल्वेंट। तो इस केस में जो मैंने यहां पे एग्जाम्पल लिया हुआ है जिसमें मैंने पांच ग्राम शुगर को एक लीटर पानी में डिसॉल्व किया हुआ है, इसमें शुगर जो है वो सॉल्यूट का काम कर रही है और जो वाटर है वो क्या कर रही है? सॉल्वेंट का काम कर रही है। जो स्मॉलर अमाउंट वाला सॉल्यूट हो जाएगा और लार्जर अमाउंट वाला क्या बन जाएगा? सॉल्वेंट बन जाएगा। समझ आया कुछ आपको? किसी को कंफ्यूजन है? अगर किसी बच्चे के माइंड में आ रहा है कि सर अगर ऐसा हो जाए, हम ऐसा करें कि सर सपोज करो आरती बोलती है कि सर मैं एक काम करती हूँ, आ, मैं इसमें ना टेन ग्राम ना इसमें मैं टेन ग्राम डाल देती हूँ सोडियम क्लोराइड। अब बताओ, अब प्रॉब्लम आ गई। सर आपने तो कहा था solution जो होता है वो सॉल्यूट का बना होता है और जो सॉल्वेंट का बना होता है, लेकिन अब क्या कर दिया, अब तो इसमें तीन कंपोनेंट आ गए। इसमें हमारे पास जो एक कंपोनेंट है वो शुगर आ गया, वो पांच ग्राम है। जो दूसरा कंपोनेंट है वो सोडियम क्लोराइड आ गया, वो दस ग्राम है। और जो तीसरा कंपोनेंट है बेटा वो वाटर आ गया, वो कितना है जी? One litre. One litre mean one thousand millilitre. अब बताओ, अब हमारे लिए खुद ही प्रॉब्लम क्रिएट हो गई कि सर इसमें तो अब तीन आ गए, इसमें अब सॉल्यूट कौन सा और सॉल्वेंट कौन सा है। बेटा मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि solution को बनाने के लिए कम से कम हमें दो कंपोनेंट चाहिए, ज्यादा से ज्यादा जितने मर्जी हो सकते हैं, ठीक है ना। अब इस केस में क्या करना आप लोगों ने, मैं सिंपल सा ट्रिक दे रहा हूं आपको, सिंपल सा रूल बता रहा हूं आपको, आपने कुछ भी नहीं करना, जितने मर्जी कंपोनेंट क्यों ना हो solution के अंदर, आपने देखना है सबसे लार्जर अमाउंट में कौन सा है। तो आप मुझे ये बताओ, पांच ग्राम ज्यादा है, टेन ग्राम ज्यादा है या वन लीटर ज्यादा है, आप मुझे ये बताओ।
टेन, वन लीटर सबसे ज्यादा है। तो जो कंपोनेंट सबसे लार्जर अमाउंट में होगा उसे मान लो आप सॉल्वेंट, और बाकी जितने भी कंपोनेंट बचेंगे वो क्या बन जाएंगे? सल्यूट। वो क्या बन जाएंगे? सल्यूट। तो इस केस में शुगर भी सल्यूट हो गई और NaCl भी क्या हो गया, जो टेन ग्राम आपने NaCl लिया है ये भी क्या कर रहा है? सल्यूट है, है ना। आ, बनेंगे दो ही, सल्यूट और सॉल्वेंट ही बनेंगे। अगर मैं बोलता हूं कि मेरे पास एक सोल्यूशन है वो चार कंपोनेंट का बना हुआ है, तो तब क्या करोगे आप लोग? सोचो, एक उसमें सॉल्वेंट होगा, जो तीन बचेंगे वो क्या होंगे? वो सल्यूट हो जाएंगे। सिंपल सा ट्रिक। अगर दस कोई सोल्यूशन है वो दस कंपोनेंट का बना हुआ है, तो एक उसमें जो सबसे लार्जर में होगा वो सॉल्वेंट होगा और बाकी जो नौ होंगे वो क्या होंगे? सल्यूट होंगे। तो I think कि आपको आइडिया हो गया कि सल्यूट क्या होता है और सॉल्वेंट क्या होता है, solution क्या होता है। solution की एक सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, वो क्या प्रॉपर्टी है कि उसमें जो पार्टिकल साइज होता है वो लेस देन वन नैनोमीटर होता है। आपने याद रखना है कि solution में जो पार्टिकल का साइज होता है, सल्यूट पार्टिकल का जो साइज होता है वो क्या होता है? Less than one nanometre. मैं सल्यूट का यहां पे साइज लिख रहा हूं, सल्यूट जो पार्टिकल्स होते हैं बेटा उसका साइज क्या होता है? Less than one nanometer. शाबाश, लेस देन बेटा क्या आ गया? वन नैनोमीटर। और आपको मालूम होना चाहिए, मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था कि जो वन नैनोमीटर है this is equal to ten the raise to power minus nine metre आ गया। कितना आ गया? Ten the raise to power minus क्या आ गया? नाइन मीटर आ गया। लेकिन सर हमें कैसे पता चलेगा कि इसमें particle size less than one nanometre है या ग्रेटर देन वन नैनोमीटर है? भाई मैं बड़ा सिंपल सा तरीका आपको बताने वाला हूं। मैं एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करूंगा। अगर आपको देखना है कि वो solution है या नहीं है, बड़ा इजी वे से बताऊंगा। तो अभी मैं वो एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करने जा रहा हूं। उस एक्सपेरिमेंट से आप क्लियरली आइडेंटिफाई कर सकते हो कि वो solution है या नहीं है, क्या उसमें पार्टिकल साइज वन नैनोमीटर से कम है या वन नैनोमीटर से ज्यादा है। तो आप इस एक्सपेरिमेंट को देखो, फिर मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं। अच्छा बच्चा, solution को आइडेंटिफाई करने के लिए मैंने एक छोटा सा सेटअप यहां पे रखा हुआ है। इसमें आप ध्यान से देखो, इसमें मैंने दो वेसल्स ली हुई हैं, ये वेसल ए आ गया और ये वेसल बी आ गया। इसमें मैंने वाटर लिया हुआ है, इसमें मैंने वाटर लिया हुआ है। अब मैं एक काम करता हूं, अब जो वेसल नंबर ए है इसमें मैं एक थोड़ा सा लेता हूं नमक, साल्ट लेता हूं, सोडियम क्लोराइड। ये मैं सोडियम क्लोराइड ले रहा हूं, सोडियम क्लोराइड मैं इसमें ऐड कर रहा हूं। जो थोड़ा सा मैंने सोडियम क्लोराइड ले लिया और मैं इसमें ऐड कर रहा हूं, ये मैंने ऐड कर दिया सोडियम क्लोराइड, ठीक है ना। ये मेरे पास स्पैचुला है, मैं स्पैचुला से इसको स्टिर कर लेता हूं, इसको डिसॉल्व करता हूं। मैंने पकड़ा इसको, मैं इसको स्टिर कर रहा हूं।
और after some time what will happen, जो सोडियम क्लोराइड है वो वाटर में क्या हो जाएगा, डिसॉल्व हो जाएगा। ये देखिए डिसॉल्व हो गया, ये देखो, ये देखो पूरा तरह से डिसॉल्व हो गया। अब, अब, अब आप ये नहीं बता सकते कि इसमें साल्ट कौन सा है, इसमें वाटर कौन सा है, तो बन गया ना होमोजीनियस। क्या बन गया जी, होमोजीनियस मिक्सचर बन गया। चलो मैं इसको यहां पर रखता हूं, ये मैंने रख दी यहां पे। अब मैं क्या करता हूं, जो मैंने बेसल नंबर 2 लिया हुआ है इसमें मैं क्या करता हूं, थोड़ा सा शैम्पू डाल लेता हूं। जब मैंने शैम्पू लिया है, मैं शैम्पू डाल रहा हूं बेसल नंबर 2 में, मैंने शैम्पू ले लिया, थोड़ा सा मैंने शैम्पू डाल दिया, ठीक है ना बच्चे, ठीक, मैंने शैम्पू डाल दिया। अब मैं क्या करता हूं, मैं इसको क्या करता हूं, इसको भी मैं स्टिर कर लेता हूं, इसको मैं स्टिर कर लेता हूं, स्टिर कर लेता हूं। एक मिनट, दिखाई दे रहा है बेटा आपको? जी मैं स्टिर कर रहा हूं, वो शैम्पू ज्यादा बढ़ गया यार, सुबह काम आ जाना था मेरे। चलो ये देखिए मैंने स्टिर कर दिया, ये देखिए शैम्पू डिसॉल्व, ये देखिए बन गया जी। अब देखो ये भी हमें एक तरह से होमोजीनियस ही दिखाई दे रहा है। मैं इसको जहां हमें आइडेंटिफाई करना है कि इसमें solution कौन सा है, तो हम क्या करते हैं, एक नैरो बीम ऑफ लाइट जो है मैं इस लेजर बीम से जहां पास करता हूं, जब पास कर रहा हूं, क्या ऑब्जर्व कर रहे हो आप? हाँ बच्चा आप बताओ क्या ऑब्जर्व कर रहे हो? इसमें जो पाथ ऑफ लाइट है, जिस रास्ते से लाइट जा रही है वो नहीं दिखाई दे रहा, लेकिन इस वाले में दिखाई दे रहा है, ठीक है ना। जिसमें पाथ ऑफ लाइट नहीं दिखाई दे रहा है वो solution है, और जिसमें पाथ ऑफ लाइट दिखाई दे रहा है वो solution नहीं है, वो कोलाइडल solution है। इसमें पार्टिकल साइज 1 नैनोमीटर से कम है और इसमें जो पार्टिकल साइज है वो 1 नैनोमीटर से ज्यादा है। तो ऐसे आप आइडेंटिफाई कर सकते हो। इसको क्लियरली बताने के लिए मैं लाइट ऑफ करता हूं, आपको क्लियरली दिखाई देगा। ये देखिए साफ-साफ दिखाई दे रहा है। जो solution होगा, solution में जो पाथ ऑफ लाइट है थ्रू द solution वो दिखाई नहीं देगा आपको, लेकिन जो कोलाइडल solution होगा जिसमें पार्टिकल साइज 1 नैनोमीटर से ज्यादा है, उसमें path of light through the solution बेटा वो क्या होगा, वो आपको विजिबल होगा। तो इस एक्सपेरिमेंट से क्या क्लियर हुआ आपको कि इसमें जो ए है बेटा वो solution है और इसमें जो पार्टिकल साइज है वो लेस देन 1 नैनोमीटर है। लेकिन जो आप इसमें बी देख रहे हो, बी solution नहीं है, ये कोलाइडल solution है, और इसमें जो पार्टिकल साइज है वो ग्रेटर देन 1 नैनोमीटर है। बेटा अभी ये जो आपने एक्सपेरिमेंट देखा, कि जो solution में जो स्कैटरिंग ऑफ लाइट नहीं हो रहा है, पाथ ऑफ लाइट विजिबल नहीं है, लेकिन ये जो हमारा कोलाइडल solution है इसमें पाथ ऑफ लाइट भी विजिबल है और स्कैटरिंग भी हो रही है। बेटा इसे आपने, मैंने जो सरफेस केमिस्ट्री का क्लास लिया था टंडल इफेक्ट के बारे में, इसे बोलते हैं टंडल इफेक्ट, जो आप लोगों ने सरफेस केमिस्ट्री में पढ़ना है अभी आप लोगों ने। तो बेसिकली हम बोल सकते हैं कि जो solution है, solution does not show Tyndall effect. जो solution होता है वो टंडल इफेक्ट शो नहीं करता। जो मैंने अभी आपको एक्सपेरिमेंट करवाया कि मैंने solution में लाइट पास किया और जो पाथ ऑफ लाइट है इसमें स्कैटरिंग नहीं हो रही थी, लेकिन इस वाले में स्कैटरिंग हो रही थी, तो इसका मतलब क्या हुआ, जिसमें स्कैटरिंग नहीं हुई वो टंडल इफेक्ट शो नहीं कर रहा, जो सरफेस केमिस्ट्री में आप लोगों ने पढ़ना है। और जो कोलाइडल solution है वो टंडल इफेक्ट शो करता है। Tyndall effect is one of the important property of colloidal solution. जो होता क्या है, किसने दिया था, इसकी क्या सिग्निफिकेंस है, जो आप लोगों ने सरफेस केमिस्ट्री में पढ़ना है। तो आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और आ गया कि जो solution है, solution does not show, does not shows, does not show Tyndall effect, T Y N D A, Tyndall effect. डंडल मत बोल देना आप इसको, डंडल नहीं है, खाने वाले डंडल नहीं है, टंडल, टंडल जो है, Tyndall is a name of a scientist, ठीक है, टंडल ने दिया था, तो याद रखना solution टंडल इफेक्ट शो नहीं करता है, लेकिन जो कोलाइडल solution है वो टंडल इफेक्ट शो करता है। तो इसी के साथ मैंने आपको बताया आज, आज के लेक्चर में मैंने आपको बताया solution क्या होता है, वो एक होमोजेनियस मिक्सचर है, वो नॉन रिएक्टिंग कंपोनेंट्स का बना होता है, उसमें particle size less than 1 nanometer है और वो टंडल इफेक्ट शो नहीं करता है, ठीक है ना बेटा। तो जो मेरा अभी अगला लेक्चर होगा उस लेक्चर में मैं थोड़ा इसे solution की आपको और इंपॉर्टेंट बातें बताऊंगा। लेकिन यार मेरे, मुझे, मुझे लग रहा है कि आप लोग सोच रहे होंगे कि यार Dr Sunil Anand है वो solution पे बड़ा फोकस कर रहा है, ऐसी क्या बात है solution में इतना फोकस कर रहा है वो। उसका एक कारण है बच्चे, भाई इस चैप्टर का जो मेन हीरो कौन है, जिसका नाम ही solution है, तो जब तक हमें solution के बारे में पूरी तरह से नॉलेज नहीं होगी तो आगे जाने का फायदा ही नहीं है। Solution का कंसेप्ट क्लियर होगा तो आगे जो इससे रिलेटेड जो टॉपिक्स होंगे वो आपको अच्छी तरह से क्या होंगे, अंडरस्टैंड होंगे, इसलिए मैं इस पे फोकस कर रहा हूं। तो आज के लेक्चर में इतना ही, मैं इतना ही करवाऊंगा आपको। अगला लेक्चर इससे ही बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आपने इसे कंटिन्यूसली अटेंड करना है, लेक्चर मिस नहीं करना कोई। एक भी लेक्चर अगर आप मिस करोगे तो आपको प्रॉब्लम आ जाएगी। तो इसी के साथ मैं आपको thanks बोलता हूँ, और जितना मैंने करवाया है इसे ध्यान से आपने रिवाइज करना है। तो we will meet on tomorrow same time. Okay, good afternoon, thank you.